आप लोगो के लिए एक छोटी सी जानकारी है अलेकेडमी के MPPACY अंड्यापन्स के प्राइस बहुत ही जल बढ़ने वाले हैं तो जिन्हें भी कोर्स पर्चिस करना है वो PG Live रिफ्टर कोर्ड यूज करके प्लस कोर्स ले सकते हैं प्राइस बढ़ने से पहले इसमें से अगस्त में कुछ नए बैचिस से स्टार्ट हुए है जैसे आपको गुर्मार्ग दर्शन हो गया MPPACY प्रेलियम से 2020 हो गया Fundamentals for MPPACY अंड्यापन्स एक्जाम हो गया और आपका 8-month foundation best for MPPACY प्रेलियम सेंड मेंच भी इंसर आइटी सिरीज हो गया इसमें से आपके यह सारे बैचिस जो है अभी स्टार्ट हो चुकी है अगस्त में और यह भी स्टार्ट होने वाला है जिसमें से आपका Mission MPPACY 2022 2 years foundation course for audience and means with answer writing series आपका यह इंड्याइम में है यह आपका 24 लगस्त से यह भी आपका श्टार्ट हो चुका है यह सारे course आपको एक ही subscription में मिल जाएगा इसके लिए code यूज करना है आपको PG live से लिए कुछ question solve कर लेते हैं फस्ट question है सोन नदी बिहार में प्रवेश करती है आपके options है A. रुवतांग जिले में B. मधेपूरा जिले में C. सारण जिले में D. पूर्णिया जिले में इसमें से आपका right answer क्या होगा रुवतास जिले में next question है संजय गांधी जैविक उद्यान इस्थित है options है आपके A. पटना में B. पश्चिम बंगाल में C. वैशाली में D. कैमूर में आपका इसमें से right answer क्या होगा पटना में next question है अनसूचित जात आयोग की स्थापना कब की गई थी options है आपके A. पंद्रा फरवरी 2004 को B. सोला फरवरी 2004 को C. अठारा फरवरी 2004 को D. उननीस फरवरी 2004 को इसमें से right answer क्या होगा आपका उननीस फरवरी 2004 को next question है भारती अंतर देशी जलमार्ग परिवहन का छेत्री कार्याला इस्थापित है options है आपके A. छपरा में B. भागलपूरा भागलपूर में C. पटना में D. गया में आपका इसमें से right answer क्या होगा पटना में next question है मत प्रदेश की सबसे पवित्र नदी है आपके options है A. गंगा B. यमुना C. नर्मदा D. चमबल आपका right answer क्या होगा नर्मदा next question है मत प्रदेश का सबसे कम सिंचित जीला कौन सा है options है आपके A. सहडोल B. जाबूआ C. डिंडोरी D. कोई नहीं इसमें से आपका right answer क्या होगा डिंडोरी next question है Dr. फादर कामिल बुल के सम्मान का सम्बंध है आपके इसमें options है A. भक्ति साहित से B. विदी साहित से C. महेश्वर प्रशाद D. घर्म एवं दर्शन से आपका इसमें से right answer क्या होगा भक्ति एवं साहित से next question है करपुरी ठाकूर का जन्म इस्थल है आपके options है A. मूरिली घरहवा गाउं B. अमहरा गाउं C. पिछाओचिया गाउं पिछाओतिया गाउं D. तरावनी गाउं आपका इसमें से right answer क्या होगा पिछाओचिया गाउं से next question राश्टी पिछडा बर्ग आयोग संभिधान के किस अनुच्छेद में परिभासित किया गया आपके options है A. अनुच्छेद 340 B. अनुच्छेद 342 C. अनुच्छेद 338 D. अनुच्छेद 338 आपका इसमें से right answer क्या होगा अनुच्छेद 338 Next question है केंद्री सूच्छन आयोग का तेरवे वार्षिक सम्मेलन का आयोजन कहां किया गया था आपके options है इसमें A. मुंबई B. दिल्ली C. राची D. कोलका था आपका इसमें से right answer क्या होगा दिल्ली ओके, थैंक्यू क्लास